हालो दोस्तों स्वागत है आप सभी का PK Technical Zone यूटूब चैनल में तो दोस्तों यहाँ पे काफी सारे यूजर्स जियो फोन 3 को लेकर इंतिजार कर रहे हैं कि जियो फोन 3 कब लॉंच होगा तो यहाँ पे दोस्तों कन्फर्म देट आ गया है कि जियो फोन 3 और जियो का 42 वा एन जा सकते हैं तो सारी डिटेल आज के वीडियो मैं आप लोगों को देने वाला हूँ तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो सुरू करते हैं दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप हमारे वीडियो को अब तक लाइक नहीं कियें तो इसे लाइक करने और हमारे चै गेनरल मीटिंग की डेट आ गई है जी हां दोस्तों इस बार रिलाइन जियों का 42 एजियम 12 अगस्त 2019 को होने वाली है तो पिछले साल दोस्तों जियो के एजियम में जियो फॉन 2 को लांच किया गया था और इसके साथ यहां पे जियो गीगा फाइबर और जियो गीगा टीवी को भी लांच किया गया था मगर दोस्तों यहां पे जियो गीगा फाइबर और जियो गीगा टीवी को अब तक कमर्सियल लांच नहीं हो पाई थी तो इस बार दोस्तों जियो गीगा फाइबर और जियो गीगा टीवी को भी कमर्सियल लांच कर दी जाएगी और इसके साथ जियो गीगा फाइबर और जियो गीगा टीबी के पलांस भी लॉंच किये जा सकते हैं और साथ में दोस्तों यहाँ पे जियो फॉन 3 को लॉंच किया जा सकता है क्योंकि दोस्तों बहुत दिनों से खबरे आ रही थी कि इस बाद जियो फॉन 3 को 9 जियो के 42 एजियम में किया गया था तो वहीं पे 2018 के एजियम में जियो फोन 2 को लाँच किया गया था तो सायद इस बार भी जियो फोन 3 को लाँच किया जा सकता है दोस्तों ये कुछ इंफोर्मेशन आज यहां पे जियो की और से निकल कर आएं थें कि जियो अपना 42 वा एनुवल जैनरल मीटिंग 12 अगस 2019 को करने जा रही है तो आप हमें इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि इस बार जियो के एजियम में आप कौन सा डिवाइसेस को लेकर सबसे ज़्यादा वेट कर रहे हैं जियो गीगा फाइबर जियो गीगा टीबी या फिर जिय